नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। अगर आप होठों के कालेपन से परेशान हो तो ये वीडियो आज की आपके लिए ही बनी है। आज की वीडियो में मैं आपको पक्की गारंटी के साथ बोलती हूँ कि आप होठों को मुलायम तथा गुलाबी बना पाओगे। क्या दोस्तों, वैसे तो मार्केट में बहुत सी चीजें लिप्स पर लगाने के लिए अवेलेबल होती हैं, पर उनकी कोई गारंटी नहीं होती है दोस्तों कि वह फायदा देंगे या नहीं देंगे। पैसे का फायदा आपका हो खर्च करने का या ना हो, दोस्तों इस बात की कोई गारंटी नहीं होती है। यदि आपको मैं होम रेमेडी एक बता रही हूँ, आप उसको अप्लाई कर लोगे तो आपकी पक्की गारंटी के साथ होठ आपके कालापन है वो खत्म हो जाएगा, आपके होठ गुलाबी तथा मुलायम हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, यदि आप वीडियो पहली बार देख रहे हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में मैं सबसे पहले आपको लिप्स स्क्रब बनाना सिखाऊंगी। लिप्स स्क्रब की वजह से जो आपके होठों के ऊपर कालेपन की परत जमी हुई है वो हटेगी तथा आपके होठ गुलाबी दिखने लगेंगे। दोस्तों, इसके लिए आपको कुछ चीजों की आवश्यकता पड़ेगी, तो मैं आपको बताना चाहूंगी। दो चम्मच पीसी हुई शक्कर और एक चम्मच आपको लेना है कोकोनट ऑयल, आधा चम्मच चाहिए आपको नींबू का रस। आपको क्या करना है, ये, ये जो चीजें मैंने आपको बताई है इनको ढंग से मिक्स करना है और आपको इनको होठों पर अप्लाई करना है और दोस्तों स्क्रब करना है इसको दो से तीन मिनट तक। दोस्तों ये यदि आप डेली अप्लाई करोगे तो आपको इससे बहुत फायदे मिलेंगे। दोस्तों शुगर के अंदर अल्फा हाइड्रोक्साइड होते हैं जो लिप्स के ऊपर डेड स्किन को हटा देती है, जिसे अपने होठों के ऊपर लगाते ही वो परत हटना स्टार्ट हो जाती है और आपके होठ मुलायम और पिंक कलर के दिखने लगते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपको लेमन में पता ही है विटामिन सी अधिक मात्रा में होता है, जिसकी वजह से होठों के पिगमेंटेशन की वजह से डार्कनेस पोर्स हो जाते हैं, उनको कम करने में हेल्प मिलती है। तथा कोकोनट ऑयल दोस्तों आपके होठों को मॉइस्चराइज करता है और आपके होठों को मॉइस्चर प्रदान करता है। साथ में यदि आप नाइट में कोई मॉइस्चराइजर क्रीम यदि होठों पर अप्लाई करके सोगे तो आपको बहुत ही ज्यादा बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो एक नए टिप्स के साथ। मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही और वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती है।